हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम 28 नवंबर से 1 दिसंबर यानी अपकमिंग वीक के बाजार के सारे इवेंट्स के बारे में जो इंपॉर्टेंट इवेंट घटने वाले हैं। इस वीडियो में बात करेंगे ऐसे पांच इंपॉर्टेंट इवेंट्स का जिसके ऊपर आपको नज़र रखनी है एंड डेफिनेटली इसका जो असर है वो आपको बाजार पे काफ़ी ज़्यादा पड़ता हुआ देखने को मिलेगा। तो वीडियो को देखिएगा पूरा, काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। उससे पहले फ्रेंड्स, अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सबसे पहले ज़रूर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, इस हफ्ते बाजार मंडे से नहीं बल्कि ट्यूसडे से ट्रेडिंग स्टार्ट करेगा, क्योंकि कल, अ, दोस्तों गुरु नानक जयंती है। गुरु नानक जयंती के पर्व पर बाजार की आपको हॉलीडे देखने को मिलेगी, छुट्टी देखने को मिलेगी और B S E N S E इस दिन कारोबार नहीं करते हैं। तो बाजार जो है वो इस बार ट्वेंटी एट से कारोबार करता हुआ नजर आएगा, यानी ट्वेंटी सेवन जो मंडे है उस दिन आपको बाजार का हॉलीडे देखने को मिलने वाला है। यानी इस हफ्ते बाजार जो है वो बेसिकली चार दिन ही आपको काम करता हुआ देखने को मिलेगा, चार ट्रेडिंग सेशन ही आपको मार्केट्स के होते हुए नजर आने वाले हैं। अब दोस्तों शुरू करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्टर्स से जो इस, इस हफ्ते दोस्तों बाजार को ड्राइव करेंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट है वो है एग्जिट पोल्स। आप सबको पता ही है कि देखिए पांच स्टेट के इलेक्शंस आपको होते हुए नजर आ रहे हैं एंड डेफिनेटली दोस्तों ऑलमोस्ट चार स्टेट्स के इलेक्शंस जो है वो बेसिकली कंप्लीट हो चुके हैं एंड अब एक स्टेट जो है तेलंगाना का, उसके भी इलेक्शंस हो जाएंगे थर्टीन नवंबर को। और तीस नवंबर के बाद दोस्तों बाजार सिर्फ उन आंकड़ों का वेट करेगा जो है रिजल्ट्स तीन दिसंबर को। लेकिन तीस तारीख को दोस्तों जो मेजर एग्जिट पोल्स है वो निकल कर आ जाएंगे एंड डेफिनेटली उस दिन हमको देखना होगा कि एग्जिट पोल्स किस तरफ इशारा कर रहे हैं। देखिए बाजार ज़रूर, अ, इसको एक सेमीफाइनल की तरह देख रहा है, बट अगेन, अ, यही देखना होगा कि इस बार होता क्या है, बिकॉज काफ़ी देखिए जगह पे, अ, सरकारें चेंज होने की बात चल रही है। तो जब सरकारें चेंज होती तो देखिए इसका बाजार पर भी असर पड़ता है। क्यों? बिकॉज दो हज़ार चौबीस में दोस्तों आपको पता है जनरल इलेक्शंस आने वाले हैं एंड उससे पहले देखिए बाजार में आपको जो भी चेंज होता हुआ नजर आता है उसका असर डेफिनेटली पड़ता हुआ नजर आएगा। हाँ ज़रूर देखिए अगर State Election में मान लीजिए कि जो बाजार सोच रहा है उसका बिल्कुल विपरीत हो जाता है, यानी हम कह सकते हैं थोड़ा बहुत नेगेटिव हो जाता है, तो असर आएगा, बहुत बड़ा असर नहीं आएगा, एक शॉर्ट टर्म में असर आएगा। लेकिन इसके बाद ज़रूर बाजार ये ध्यान रखेगा कि डेफिनेटली आने वाले दो हज़ार चौबीस के इलेक्शंस में क्या हो सकता है। तो अब देखना ये होगा कि तीस तारीख को जो मेजर एग्जिट पोल्स आएंगे वहाँ पे पांच स्टेट्स के अंदर ज़्यादातर क्या जो सेंट्रल गवर्नमेंट यानी करंट जो गवर्नमेंट है बीजेपी की, वो कौन कितने स्टेट्स में आ सकती है, राइट। आप सबको पता ही है कि अभी अगर देखा जाए तो इन पांचों स्टेट्स में से सिर्फ एक स्टेट में बीजेपी है जो है मध्य प्रदेश। बाकी सब स्टेट्स में अगर आप देखेंगे छत्तीसगढ़ और राजस्थान में कांग्रेस है, मिजोरम में दोस्तों, अ, एक अलग पार्टी है एमएनएफ, बाकी तेलंगाना के अंदर दोस्तों बीआरएस की सरकार है। तो यहाँ पे जो पांच स्टेट्स हैं मेजरली हम कह सकते हैं कि तेलंगाना और मिजोरम में तो बीजेपी का कुछ खास दबदबा नहीं है, बट मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान ये तीन हिंदी बेल्ट के ऐसे राज्य हैं जहाँ पे देखना होगा कि क्या को सरकार, अ, बीजेपी की आ पाती है या फिर कांग्रेस आ जाएगी। तो देखते होता क्या है, बट अनडाउटेडली तीस तारीख को याद रखिएगा बाजार, अ, उस पर एग्जिट पोल्स मतलब एक नवंबर को बेसिकली मैं कह सकता हूँ कि बाजार पे आपको रिएक्शन आता हुआ नजर आ जाएगा। और वैसे भी देखिए बाजार जो होते हैं वो फ्यूचर लुकिंग होते हैं, तो ओवरऑल मेरे हिसाब से तो तीस तारीख को भी आप अगर बाजार में देखेंगे तो इस बार वॉलेटिलिटी काफ़ी ज़्यादा रहने वाली है। बिकॉज याद रखिएगा ये, अ, पोल जो है, जो होने वाले हैं अभी इस 2024 का, इसके ऊपर बाजार बिल्कुल एक आकलन लगाने की कोशिश कर सकता है, ठीक है। बाकी आप लोग भी ये बताइएगा, आप लोग अगर यहाँ पर पांचों राज्यों में से कोई से भी राज्य के हैं तो वहाँ पर किसकी सरकार बन सकती है, comment सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों सेकंड जो इंपॉर्टेंट इवेंट है वो है Q two F Y twenty four G D P growth के आंकड़े। दोस्तों हमारे जी डी पी ग्रोथ के आंकड़े आने वाले हैं एंड डेफिनेटली ये आंकड़े काफ़ी ज़्यादा मैटर करते हैं। देखिए हम एक डेवलपिंग कंट्री एंड जब भी डेवलपिंग कंट्री के जीडीपी आंकड़े आते हैं और अनडाउटेडली अगर अभी आप देखेंगे तो इंडिया का एक अलग ही प्लेस बन चुका है, क्योंकि इंडिया बढ़िया कर रहा है, आउट परफॉर्म करता हुआ देखने को मिल रहा है ग्लोबल इक्विटी मार्केट्स को। एंड डेफिनेटली देखिए इंडिया के ऊपर फॉरेन इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर्स की नज़र रहती है, because कैसा भारत कर रहा है वो देखना काफ़ी दिलचस्प होता है उन लोगों के लिए, क्योंकि पैसा मेजरली दोस्तों एफ आई एस का जो आता है वो इसी को देख के आता है कि एक कंट्री कितने दर पे ग्रोथ कर रही है। तो दोस्तों जो आंकड़े हैं वो निकल के आएंगे 30 नवंबर को, इसमें जुलाई से सितंबर क्वार्टर के जो आंकड़े हैं वो बेसिकली रिलीज़ किए जाएंगे। इकोनॉमिस्ट मानते हैं कि 6.8 से 7 परसेंट के आसपास जो है वो आपको जीडीपी देखने को मिल सकती है, जो लोअर रहेगी 7.8 परसेंट का जो आंकड़ा टच किया था अप्रैल जून के क्वार्टर में। तो ये इंपॉर्टेंट बात है कि इस बार जो आंकड़े आएंगे वो डेफिनेटली आपको कम आते हुए देखने को मिलेंगे, 7.8 परसेंट से कम हो गए 7 परसेंट पे आ जाएंगे। बार्कलेज का जो इंडिया एस्टिमेट है वो ये है कि इंडिया की जीडीपी जो है इस बार Q two F Y twenty four में एक्सपांड करेगी by six point eight percent at a rate of Y O Y. उन्होंने कहा कि जो अंडरलाइंग ग्रोथ ट्रेंड है ये लगातार कंटिन्यू करेंगे, इंडिया को बढ़ाने में रोबस्ट एक्टिविटी देखने को मिलेगी, डोमेस्टिक कंजम्पशन काफ़ी हाई है और high levels of state led capex and strong growth in the utility sector. ये उनका मानना है कि डेफिनेटली बहुत फोकस करने वाला है, क्योंकि जिस तरीके से राज्य की सरकारों ने पैसा खर्च किया है वो भी एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है। एस बी आई research मानता है कि अराउंड सात परसेंट के आसपास जो है वो इस बार जीडीपी के ग्रोथ के आंकड़े रहेंगे। तो मेजरली अगर आप एस्टिमेट देखेंगे तो वही है कि सिक्स पॉइंट एट से सेवन परसेंट के बीच में इस बार आपको जीडीपी के ग्रोथ के आंकड़े आते हुए नजर आ सकते हैं। एक और जो आंकड़े आएंगे दोस्तों वो आएंगे अमेरिका के Q three C Y twenty three G D P के। तो ये भी दोस्तों एस्टिमेट जो है वो बेसिकली आते हुए नजर आएंगे एंड फिर आएगी पोवेल की स्पीच। सो I think इसके ऊपर ही बाजार का सबसे ज़्यादा नजर रहेगा, because investors को ये देखना है कि दोस्तों क्या कहते हैं पोवेल। एंड सबसे इंपॉर्टेंट यूएस की जीडीपी ग्रोथ किस तरह रहती है। ट्वेंटी नाइन्थ नवंबर को दोस्तों जो आंकड़े हैं वो बेसिकली निकल के आ जाएंगे और ये फेडरल रिजर्व के लिए बहुत इंपॉर्टेंट डेटा होने वाला है, because आगे जो रेट कट है या फिर और रेट बढ़ाएंगे ये देखना बिल्कुल इन आंकड़ों पर रहेगा। याद रखिएगा जो एडवा-, जो एडवांस एस्टिमेट लगाए जा रहे हैं जो अक्टूबर में रिलीज़ हुए थे, उसका मतलब ये है कि ऑलमोस्ट 4.9 परसेंट के एनुअल पेस पे वहाँ की जीडीपी ग्रोथ कर सकती है। जो एक्चुअल ग्रोथ है वो ऑलमोस्ट 2.1 परसेंट थी जो रिकॉर्ड हुई थी फॉर द सेकंड क्वार्टर. तो नो डाउट कि इस बार के आंकड़े देखना काफ़ी दिलचस्प होगा, क्योंकि जो आंकड़े हैं वो बताएंगे दोस्तों किस तरफ बेसिकली अमेरिका जाने वाला है। क्या अमेरिका में जो ग्रोथ है वो स्लो हो रही है या फिर अमेरिका में ग्रोथ जो एक्सपेक्टेशन थी उससे अच्छी हो रही है। ये देखना काफ़ी दिलचस्प होगा। जो नेक्स्ट एस्टिमेट है दोस्तों रियल कंज्यूमर स्पेंडिंग के, वो भी अनाउंस होंगे उसी दिन। तो दो इंपॉर्टेंट आंकड़े आने वाले हैं। उसके बाद दोस्तों बाजार देखेगा कि क्या कहते हैं फर्स्ट दिसंबर को Jerome Powell जो फेड के चेयरमैन है, एंड I think उनका जो भी देखिए बयान आएगा, जो भाषण आएगा, वो देखना दिलचस्प होगा, because वो साफ साफ बता देंगे कि देखिए किस डायरेक्शन में अमेरिका जाता हुआ देखने को मिल रहा है। और भी बहुत सारे दोस्तों ऑफिशियल्स हैं जिनके आपको बेसिकली बयान आते हुए देखने को मिलेंगे, इसमें वॉलर, गॉल्सबी, बॉमैन, बार, मैस्टर और विलियम्स भी अपनी स्पीचेस दोस्तों देंगे अगले हफ्ते। और ये दोस्तों रिलीज़ होंगे, जो मीटिंग के जो मिनट्स है वो रिलीज़ होंगे और नवंबर 22 जो रिलीज़ होंगे, लास्ट पॉलिसी के जो नंबर्स थे अब रिलीज़ भी होते हुए नजर आएंगे। तो नो डाउट कि इस बार जो आंकड़े आने वाले हैं जीडीपी के, भले वो इंडिया के हो भले वो अमेरिका के हो, वो डेफिनेटली देखिए मार्केट का एक ट्रेंड आपको सेट करते हुए देखने को मिलेंगे। एंड नो डाउट इससे हम बाज़ार किस किधर जा रहा है ये देखना काफ़ी दिलचस्प होने वाला है। ठीक है, तो ये दोस्तों दो से तीन इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो बात है वो अभी हमने करी है। चौथा जो इंपॉर्टेंट बात निकल के आई है वो है फ्रेंड्स ऑटो सेल्स। जी हाँ, ऑटो सेल्स के आंकड़े आने वाले हैं, यानी कितनी गाड़ियाँ बिकी है in the month of November, ये हमको पता चल जाएगा। जो मार्केट पार्टिसिपेंट्स को ये देखना है कि फर्स्ट दिसंबर को किस तरीके से ऑटो सेल्स के आंकड़े आते हैं। नो डाउट देखिए दिवाली है तो उसका भी एक असर रहता हुआ नजर आएगा, क्योंकि जो दिवाली के आंकड़े थे वो भी अब रिलीज होंगे। एंड डेफिनेटली देखिए जब फेस्टिव सीजन रहता है तो बढ़िया करता है। तो बिल्कुल निफ्टी ऑटो इंडेक्स में आपको काफ़ी तेज़ी भी देखने को मिली, ऑलमोस्ट सात परसेंट करंट मंथ में बढ़ बढ़ चुका है और निफ्टी को तो डेफिनेटली आउट परफॉर्म किया है। तो इस बार ऑटो सेल्स के आंकड़े देखने होंगे किस तरीके के निकल के आते हैं, एंड आंकड़े अच्छे आने की उम्मीद बिल्कुल लगाई जा लगाई जा सकती है। पांचवी जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों वो ये है कि एक और चाइना के अंदर वायरस जो है वो बेसिकली आउटब्रेक होता हुआ नजर आ रहा है। अब ये ज़रूर देखिए इंपॉर्टेंट चीज़ है, बिकॉज जब भी चाइना से कोई खबर निकल के आए और स्पेसिफिकली वो वायरस की हो तो नो डाउट आपको बिल्कुल नज़र रखनी चाहिए। और इसके ऊपर इंडिया का भी बयान निकल के आया था, India will have to take precautions. याद रखिए हेल्थ मिनिस्टर ने यह भी कहा है कि काफ़ी लो रिस्क है इंडिया को और अश्योर्ड किया है कि काफ़ी इंडिया प्रिपेयर है इस पूरे पोटेंशियल पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी के अंदर। बट ओवरऑल जो इंपॉर्टेंट बात है वो यही है कि दोस्तों जब भी चाइना से कोई वायरस निकल के आता है तो उसका एक असर ज़रूर पड़ता हुआ देखने को मिलता है। ज़रूर देखिए जो वायरस है वो माना जा रहा है कि अभी छोटे बच्चों में ज़्यादा देखने को मिल रहा है। बेसिकली दोस्तों हम कह सकते हैं कफ की प्रॉब्लम आ रही है ज़्यादातर, एंड उसका एक मेजर प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है। रेस्पिरेटरी इलनेस हम कह सकते हैं, ज़्यादातर रेस्पिरेटरी इलनेस के केसेस बेसिकली यहाँ पर निकल कर आ रहे हैं। एंड जैसे मैंने कहा ये ज़्यादातर किस में है, among childrens in the northern China. तो यही दोस्तों ministry of health and family welfare ने साफ साफ कहा कि ये कंसर्न है ज़रूर। देखिए चाइना क्योंकि हमारे पास ही सटा हुआ देश है तो उसका ज़रूर अगर कोई भी ऐसा असर पड़ता है तो उसके लिए इंडिया कितना प्रिपेयर है उस पर उन्होंने साफ साफ ब्रीफ किया। एंड डेफिनेटली उन्होंने कहा कि इंडिया को उसको लेकर चिंता करने की बात नहीं है, जो प्रिकॉशन है वो डेफिनेटली इंडिया ले रहा है एंड बिल्कुल प्रिपेयर है कि अगर कुछ भी ऐसा होता है, क्योंकि वहाँ पे सडन आउटब्रेक होता हुआ नजर आया। खबर ये भी है कि वहाँ पे स्कूल सब कुछ बंद कर दिए गए, स्पेसिफिकली देखिए क्योंकि चिल्ड्रंस को हो रहा है, बच्चों को हो रहा है, तो इसलिए स्कूल्स वहाँ पे बिल्कुल टेम्प्रेरी शट डाउन कर दिए गए हैं। एंड डेफिनेटली वहाँ पर काफ़ी हॉस्पिटल्स में इसकी भीड़ भी देखने को मिल रही है छोटे छोटे बच्चों की। तो आई थिंक ये एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो बिल्कुल प्ले कर सकता है, तो फार्मा कंपनीज इस हफ्ते नज़र पे रह सकती है। बाकी फ्रेंड्स अगर आप पूरा हफ्ता निफ्टी को देखेंगे तो इस पूरे हफ्ते में निफ्टी ने ओवरऑल बढ़िया प्रदर्शन करके दिखाया, पॉइंट थ्री टू परसेंट की तेज़ी देखने को मिली। और पिछले एक महीने में अगर आप देखेंगे तो निफ्टी ऑलमोस्ट चार परसेंट के आसपास चलता हुआ भी नजर आया। देखिए इस महीने काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बातें हैं क्योंकि मंथली एक्सपायरी भी नज़दीक है, मंथली एक्सपायरी भी आने वाली है। तो यही देखना है कि किस तरफ दोस्तों बाजार जा पाता है, क्या बीस हज़ार का आंकड़ा टच कर पाएगा, क्योंकि देखिए State Elections के आ, हम कह सकते हैं एग्जिट पोल्स आ जाएंगे, रिजल्ट डेफिनेटली संडे को है यानी थर्ड दिसंबर को, तो मंडे को तो बाजार बिल्कुल जब अगला हफ्ता आएगा तो उस पर रिएक्शन देता हुआ नजर आएगा। लेकिन जैसे मैंने कहा कि देखिए बाजार एग्जिट पोल पे भी रिएक्शन दे देता है, तो आई थिंक वो भी एक इंपॉर्टेंट बात है कि एग्जिट पोल किस तरफ आते हैं, क्योंकि बाजार को बीस हज़ार या फिर उन्नीस हज़ार पाँच सौ की तरफ जो भी लेके आएगा वो डेफिनेटली ये सारे इंपॉर्टेंट इवेंट्स ही है, राइट। तो ये सारे इंपॉर्टेंट इवेंट्स का इस बार इस हफ्ते यानी आप कह सकते हैं बाजार के अंदर आपको वॉलेटिलिटी जो है वो नो डाउट काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगी, उतार चढ़ाव काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगा। रीज़न सिंपल है, इतने सारे इंपॉर्टेंट इवेंट्स हैं जो आपको रोल प्ले करते हुए नजर आएंगे। एंड आई थिंक अगर कुछ अच्छा हुआ तो बिल्कुल बाज़ार बीस हज़ार के ऊपर जाता हुआ नज़र आने वाला है। बीस हज़ार दो सौ बाईस का जो आंकड़ा है वो डेफिनेटली बाज़ार उस उतना उतना तो नहीं बढ़ेगा मेरे हिसाब से, लेकिन ये है कि ट्वेंटी थाउजेंड की तरफ बिल्कुल बाज़ार का रुख आपको देखने को मिल सकता है। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही था, होपफुली आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा। Thank you friends watching this video.